कनाडा को हराकर बाबर आजम की टीम ने कर दिया सबसे बड़ा उलटफेर। अब भारत से एक बार फिर होगा आमना सामना, इस दिन भिड़ेगी दोनों टीमें, रोमांच की सारी हदें होंगी पार। कनाडा पर बड़ी जीत के बाद घमंड में चूर चूर हुआ पाक, एक बार फिर भारत को दे डाली चेतावनी। बाबर आजम ने कहा बदला लेकर रहेंगे। मोहम्मद रिजवान ने भी खाई भारत को हराने की सौगंध। कनाडा से जीत गया पाक, लेकिन खोल गई बाबर आजम की पोल। 106 रन बनाने में भी फूल गई पाक की सांस। आखिरी सांस तक लड़ता रहा कनाडा। कनाडा का खिलाड़ी ही पड़ गया पाक की पूरी टीम पर भारी। वर्ल्ड कप में आखिरकार पाक की जीत का खाता खुल गया, लेकिन करो या मरो के मुकाबले में बाबर आजम की टीम ने कनाडा को हराते हुए भारत को ललकार दिया है। भारतीय टीम ने पाक को बहुत बुरी तरीके से हरा दिया। बाबर आजम की टीम 119 रन नहीं बना पाई थी, लेकिन जैसे ही बाबर आजम ने इस मैच को जीता, उनका घमंड सातवें आसमान पर पहुंच गया और उन्होंने भारत को सीधी चेतावनी दे डाली। लेकिन उन्होंने ऐसा क्यों किया? क्या फिर भारत और Pakistan का मुकाबला होने वाला है? इस पर एक बड़ी खबर आ गई। कैसे भारत और बाबर आजम की टीम एक बार फिर आमने सामने हो सकती है और कब हो सकती है, पूरी खबर आपको बताते हैं। मगर पहले चर्चा कर लेते हैं कनाडा और पाक के बीच खेले गए इस मुकाबले की। कनाडा के खिलाफ खेले गए इस मुकाबले में बाबर आजम ने टॉस जीता था और पहले गेंदबाजी का फैसला लिया। शुरुआत में ऐसा लग रहा था कि बाबर की टीम एक बार फिर मुकाबला हारेगी, क्योंकि लगातार खराब गेंदबाजी शुरुआत में पाक के गेंदबाजों की तरफ से की गई। शाहीन शाह अफरीदी ने कनाडा के गेंदबाजों को शुरुआत में बिल्कुल परेशान नहीं किया और कनाडा के एरॉन जॉनसन ने बाबर आजम की गेंदबाजों की जमकर कुटाई की। न्यूयॉर्क के पिच पर मैच था, लेकिन अभी तक ऐसा नहीं देखा गया कि कोई भी बल्लेबाज इतना बेखौफ होकर बल्लेबाजी करता हो, मगर जॉनसन को फर्क नहीं पड़ रहा था कि उनके सामने कौन सा गेंदबाज आया, क्या स्पिन गेंदबाजी, क्या तेज गेंदबाजी, सभी को जॉनसन ने छक्के लगाए। उनकी धुआंधार पारी की बदौलत ही कनाडा की टीम 106 रन तक पहुंच गई। जॉनसन ने चार छक्के और चार चौकों की मदद से शानदार बावन रन की पारी खेली, लेकिन जॉनसन के आउट होने के बाद कनाडा का कोई भी बल्लेबाज अच्छी बल्लेबाजी नहीं कर सका। या यूं कहें कि सिर्फ जॉनसन ही ऐसे बल्लेबाज रहे जो खूंटा गाड़कर मैदान पर खड़े हो गए और उन्होंने पाक के गेंदबाजों को सबसे ज्यादा परेशान किया। वहीं जब बारी पाक के बल्लेबाजी की आई तो इस बार मोहम्मद रिजवान ने यह ठान लिया था कि कुछ भी हो जाए मगर इस मुकाबले को अपने नाम करना है। इसी फॉर्मूले पर काम करते हुए रिजवान काफी धीरे खेले, लेकिन उन्होंने अपनी टीम को मैच जिता दिया। पाक ने कनाडा को सात विकेट से हरा दिया। बता दें कि रिजवान के बल्ले से इस मुकाबले में तिरपन रन आए, लेकिन एक बार फिर बाबर आजम के बल्लेबाजों की पोल खुल गई। ओपन करने आए साइम अयूब सिर्फ छह रन ही बना सके। मतलब ओपनिंग में अभी भी पाक की टीम की लंगोट ढीली है। बाबर आजम ने अच्छी पारी खेली और रुक रुक कर खेलते हुए तैंतीस रन बनाए। रिजवान और बाबर की बदौलत पाक ने इस मुकाबले को अपने नाम करते हुए वर्ल्ड कप में वापसी कर ली। इस जीत के साथ पाक की टीम तीसरे नंबर पर पहुंच गई। अब अगर भारत कनाडा को हरा देता है तो अपने आप इसका फायदा Pakistan को मिलेगा और पाक की टीम सुपर एट के लिए क्वालिफाई कर जाएगी। लेकिन इसके लिए जरूरी है कि अमेरिका की टीम को भारत पूरी तरीके से हराए। अमेरिका ने अब तक दो मैच खेले और दोनों ही मैच उसने जीत लिए, इसलिए पाक को भी अपना आखिरी मैच जो कि आयरलैंड से जीतना होगा और बड़े अंतर से जीतना होगा ताकि रन रेट में अमेरिका से आगे निकल जाए। अगर सब कुछ ठीक रहा तो एक बार फिर भारत और Pakistan का मुकाबला वर्ल्ड कप में आपको देखने को मिल सकता है। लेकिन अब अगर मुकाबला दोनों के बीच होगा तो सुपर एट में ही होगा। देखना होगा कि आगे क्या कुछ होता है। लेकिन अगर एक बार फिर दोनों के बीच भिड़ंत होती है तो वाकई में वर्ल्ड कप का मजा कई गुना ज्यादा बढ़ जाएगा। भारत ने जहां पहले मुकाबले में बाबर आजम की टीम को हराया, वहीं दूसरी तरफ बाबर आजम ने अब भारत को हराने की सौगंध दिखाई है। दोस्तों, अगर वर्ल्ड कप में भारत और Pakistan के बीच एक और मुकाबला होता है तो कौन जीतेगा? आपको क्या लगता है? कमेंट में जरूर बताएं।